वहीं 5G सर्विस शुरू होने पर देश की कई बड़ी हस्तियों और दिग्गज नेताओं ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। इसी कड़ी में सीएम मनोहर लाल ने भी देशवासियों को बधाई देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। अपने ट्वीट में सीएम मनोहर लाल ने लिखा, मोदी है तो मुमकिन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 5G सर्विस के साथ भारत भी अब उन देशों की लिस्ट में शामिल हो जाएगा जहां लेटेस्ट जनरेशन की टेलीकॉम सर्विसेज मिलती है। 5G इंडिया जैसा शानदार तोहफा देने पर सभी देशवासियों की ओर से प्रधानमंत्री जी का दिल से आभार। आगे बढ़ते हैं। पंचकुला में हुए कार्यक्रम में हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पर्यावरण प्रदूषण पर चिंता जाहिर करते हुए कहा कि पर्यावरण प्रदूषण आज मानवता के लिए बड़ी चुनौती बन गया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पर्यावरण को सर्कुलर इकोनॉमी मानकर योजनाएं बनाने की जरूरत है। इसके लिए पर्यावरण जलवायु परिवर्तन विभाग के साथ साथ कई विभागों, संस्थाओं और आम जनता को भी साथ मिलकर काम करने की जरूरत है।
क्योंकि प्रदूषण व्यक्ति के, मनुष्य के खान पान पर असर करता है, श्वास क्रिया पर असर करता है, तो ये बहुत बड़ा संकट है जिसके प्रति हमको सचेत होना होगा। एनजीओ को भी आगे आना पड़ेगा, कुछ एक्सपर्ट्स को आगे आना पड़ेगा, सरकारों को आगे आना होगा और उसका एक विधि विधान तय करना होगा कि ये करना है, ये नहीं करना है। सरकारी विभाग भी कोई एक विभाग के काम ये जिम्मे नहीं हो सकता। हम सब जब तक in coordination with each other, चाहे वो पर्यावरण विभाग है, चाहे वो एमसी म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, चाहे ग्राम विकास विभाग है, चाहे हमारा इरिगेशन डिपार्टमेंट है, चाहे पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट है, चाहे हमारी नई नई जो हम अथॉरिटीज़ बना रहे हैं, नए नए संगठन, अभी हमारा प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड है, सेंटर का भी है, स्टेट का भी है। हमें अपेक्षा है कि हमको सीधे रास्ते पर रखने के लिए एनजीटी समय समय पर हमको गाइड भी करते रहें। टारगेट है प्रदूषण संरक्षण।